SSC CGL apex coaching में आप सभी का स्वागत है। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम मैथ क्वेश्चन सीरीज का भाग 3 शुरू करने चल रहे हैं। इसके पहले मैं जो दो भाग पढ़ा चुका हूं आप उसे पढ़िए। सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं जो CISF SI LDC में पूछे गए हैं और सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं। हम यह सीरीज पूरा करने के बाद इंग्लिश की वीडियो बनाएंगे, हम उसे भी हल करेंगे। जो भी प्रीवियस क्वेश्चन हैं जो प्रीवियस ईयर परीक्षाओं में पूछे गए हैं, हम उन सभी को लेकर आपके सामने आएंगे और बताएंगे। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, तो आइए हम प्रश्न की तरफ चलते हैं और शुरू करते हैं। आइए मेरे बच्चों शुरू करते हैं। Question number 23, in 100 meter race A covers the distance in 36 seconds and B in 45 seconds. In this race A beats B by, यानी 100 मीटर की दौड़ में A ने 36 सेकंड में और B ने 45 सेकंड में पूरा किया। इस दौड़ में A ने B को कितनी दूरी से हराया? ठीक है, आइए मेरे बच्चों हम इसे हल करते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ है, यहाँ से मैं एक फिगर बना रहा हूँ, यहाँ से यहाँ तक आपको जाना है। ए ए है और ए बी है। डेस्टिनेशन पॉइंट ए ओ मान लेता हूं मैं। ठीक है, ए स्टार्टिंग पॉइंट है। ए जो है इस दूरी को ए कितनी समय में पूरा करता है? ए जो है 36 सेकंड लेता है। ठीक है, और यह कितनी डिस्टेंस है? ए है 100 मीटर की। कितना? 100 मीटर की। ठीक है, इसको ए जो है 36 सेकंड लेता है। बी जो है इसे पूरा करने में कितना लेता है? 45 सेकंड। ठीक है, अब देखिए ए जो है बी को कितने सेकंड से हराया? 9 सेकंड से। कितने सेकंड से हराया? 9 सेकंड से। क्योंकि देखिए ए 45 लिया, 45 सेकंड्स, और ए लिया 36 सेकंड्स, यानी कि 9 सेकंड ज्यादा लिया। 9 सेकंड ज्यादा कौन लिया? बी। बी 9 सेकंड ज्यादा लिया। तो 9 सेकंड में कितना दूरी तय करेगा? तो आप निकाल लीजिए, डिस्टेंस कितना हो जाएगा 9 सेकंड में। जो बी की चाल है, जो बी की स्पीड है, बी यहाँ इस बी की स्पीड क्या हो जाएगी? बी की स्पीड क्या हो जाएगी? स्पीड आप निकालेंगे तो क्या हो जाएगी बी की स्पीड?
100 100 बटा 45, ये बी की जो है स्पीड हो गई मीटर पर सेकेंड। तो आप डिस्टेंस निकाल लीजिए, 9 सेकेंड में वो कितनी दूरी तय करेगा। 100 डिस्टेंस बराबर क्या होता है, चाल गुणे समय होता है, चाल गुणे समय होता है। इतना 100 बटे 45 गुणे 9, ये है स्पीड और टी है टाइम, ये 9 सेकेंड। इसे आप हल कर लीजिए, कितना हो जाएगा, 9 5 45 हो गया, 5 दूनी 10 हो गया, ठीक है, यानी कि 20 मीटर। ठीक है, तो 9 सेकेंड से वो हराया था, यानी कि वह कितनी दूरी से हराया था, 20 मीटर की दूरी से ए ने बी को हराया था। ठीक है, तो जो आपका आंसर हुआ वह A is going to be right answer. ठीक है, यही आपका राइट आंसर होगा। मुझे उम्मीद है आपको समझ आया होगा। आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। P and Q invested in business, the profit earned was divided in the ratio 2:3. If P invested rupees 14,000, the amount invested by Q is। P और Q एक व्यवसाय में निवेश किया, अर्जित लाभ को 2:3 के अनुपात में विभाजित किया गया। अगर P ने 40,000 रुपए का निवेश किया तो Q द्वारा निवेश की गई राशि क्या है। ठीक है, आइए हम इसे हल करते हैं। देखिए यहाँ पर आपको प्रॉफिट का जो है रेशियो दिया गया है, तो आप यहाँ P और Q का रेशियो निकालिए पहले, निवेश की गई राशि का। तो P आपको दिया गया है 40,000, 40,000 रुपया इसने किया। Q को मैं मान लिया Q रुपया उसने निवेश किया। ठीक है, अब इनका जो प्रॉफिट आया उसका रेशियो कितना है, 2:3 है। ठीक है, आप इसे हल कर लीजिए, कितना आ गया, 2Q बराबर आ गया 3 इंटू 14,000 हो गया। ठीक है, तो आपका Q का मान क्या आ गया, Q का मान आ गया 3 गुणे, इससे कैंसिल आउट हो गया, यहाँ 2 आया 20,000, ये 20,000 20 और 30 कितना हो गया, 3 के गुणा कर लिया, 20 3 60, 60,000 रुपया क्यू द्वारा निवेश की गई राशि थी। देखिए आप इसे नहीं मानते तब भी आप इसे ऑप्शन से हल कर सकते थे, ठीक है। यहाँ देखिए P का मैं ए ऑप्शन लेता हूँ, अगर ए में जो है P और Q का अनुपात 1:1 का हो रहा है, ठीक है, नहीं होगा ये आंसर, ये गलत हो जाएगा। बी में होगा ही नहीं। सी में देख लीजिए आप, अगर आप इसका दोनों का रेशियो ले रहे हैं, 4:6 का रेशियो आ रहा है, यानी कि 2:3 का अनुपात हो रहा है, ठीक है। तो ये जो सी ऑप्शन है यही सही है। आप ऑप्शन से भी इसे आसानी से हल कर सकते थे, इसे लगाने की कोई जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। जो आंसर हुआ कितना हुआ, 60,000 रुपया, ठीक है, 60,000 रुपया आपका राइट आंसर हुआ। आइए मेरे बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। In a 200 meters race, A beats B by 35 minutes or 7 seconds. In a 200 meter race, A beats by 30 meter or 7 seconds. The A's times over the courses. यानी कि 200 मीटर की दौड़ में A ने B को 35 मीटर या 7 सेकंड से हराता है, तो A का कुल समय कितना होगा? देखिए इस दौड़ से जो है क्वेश्चन 100% पूछा जाता है, इसलिए आप इसे जरूर पढ़िए। रेस से जरूर क्वेश्चन पूछा जाता है, एक दो क्वेश्चन। देखिए इसमें जो क्वेश्चन में दिया गया है कि जो दौड़ है वो 200 मीटर की है, ये मैं बना दिया ये फिगर, ये P है, ये Q, ठीक है, ये एंडिंग पॉइंट है और ये स्टार्टिंग पॉइंट P। ये 200 मीटर की रेस है, कितना, 200 मीटर, 200 मीटर। ए ने बी को 35 मीटर से हराता है, कितने, 35 मीटर या 7 सेकंड से हराता है, ठीक है। तो ए का कुल समय कितना होगा आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो देखिए यहां आप क्वेश्चन को पकड़िए और यहीं से हल कीजिए। ये 35 मीटर है ना या 7 सेकंड, एक की पॉइंट है, यही जो है इसका की पॉइंट है। इसका मतलब क्या हो गया कि 35 मीटर या 7 सेकंड तो स्पीड क्या हो गई, स्पीड क्या हो गई, चाल, स्पीड क्या हो गई, स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस दूरी बटा समय टी। तो यहाँ चाल हो गई, डिस्टेंस कितनी है 35 है, समय कितना लगा 7, यानी 35 मीटर को 7 सेकेंड के बराबर है, 7 सेकेंड में हराता है 35 मीटर। तो देखिए यहाँ जो कोई आपके क्वेश्चन में गिवन है, तो स्पीड कितनी हो गई 5 मीटर प्रति सेकंड, 5 मीटर प्रति सेकंड हो गई। अब देखिए 200 मीटर की दौड़ है, तो 200 मीटर की दौड़ में उसे कुल कितना समय लगेगा, ठीक है, तो आप हल कर लीजिए। तो आपको पूछ रहा है टाइम, तो टाइम यहाँ क्या हो जाएगा, समय बराबर होता है दूरी बटा चाल, दूरी डिस्टेंस बटा स्पीड। तो डिस्टेंस कितना है 200 है, ठीक है, और चाल कितनी है 5 मीटर पर सेकेंड है। आप इसे हल कर लीजिए, कितना हो जाएगा 5 चौक 20, यानी कि 40 सेकेंड, 40 सेकेंड। यही ए का टोटल टाइम है, यही आपका आंसर आ गया। ठीक है मेरे बच्चों, कितना आंसर आया 40 second. A is going to be right answer. ठीक है, देखिए हम आपको इसे फिर से समझाते हैं, आइए समझते हैं। देखिए ये जो है पूरी डिस्टेंस कितनी है, P से Q में मान लिया 200 मीटर की डिस्टेंस है। कंडीशन दिया गया है A ने B को 35 मीटर या 7 सेकंड से हराता है। कहने का मतलब ये हुआ कि 35 मीटर की दूरी वह 7 सेकंड में तय करता है। तो यह की पॉइंट है ये, इससे मैं चाल निकाल लिया 35 मीटर बराबर 7 सेकंड, स्पीड की क्या हो गई आपकी, स्पीड होता है डिस्टेंस बाई टाइम, तो डिस्टेंस 35/7 यानी 5 मीटर पर सेकंड। अब पूछ रहा है कि ए द्वारा कुल कितना समय लिया गया, क्योंकि पूरी डिस्टेंस 200 मीटर है तो 200 बटा 5, समय बराबर होता है दूरी बटा चाल के, तो 200 बटा 5 यानी कि 5 चौक 20, 40 सेकेंड में जो है ए उस दूरी को कवर कर लेगा। ठीक है, ए द्वारा 40 सेकंड समय लिया गया। ठीक है मेरे बच्चों, मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे। आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The speed of a truck is 1/3 the speed of train. The train covers 1230 km in 5 hours. What is the speed of the truck? एक ट्रक की चाल एक ट्रेन की चाल की 1/3 है। ट्रेन 5 घंटे में 1230 किलोमीटर की दूरी तय करती है। ट्रक की चाल क्या है? ठीक है, देखिए मेरे बच्चों कैसे हल करेंगे, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है SILDC में। देखो आपको दिया गया है ट्रेन का, आपको निकालना है। सबसे पहले ट्रेन का क्या दिया गया आपको, ट्रेन का दिया गया है टाइम, टाइम है 5 आवर, ठीक है। उसके बाद दिया गया है डिस्टेंस, डिस्टेंस है 1230 किलोमीटर। इससे आप क्या निकालेंगे, इससे इसका स्पीड निकालेंगे। स्पीड क्या हो जाएगा, चाल बराबर होता है दूरी डिस्टेंस बटे टाइम। तो डिस्टेंस है 1230 बटा 5, इसे हल करेंगे कितना आ जाएगा, 5 दूनी 10, 2 5 चौक 20, 5 6 30, 246 किलोमीटर प्रति आवर आ गया। ठीक है, अब कंडीशन है ट्रेन की चाल, ट्रक की जो चाल है, ट्रक की जो चाल है वो क्या है, ट्रक की चाल है 1/3 ऑफ ट्रेन की चाल। ठीक है, तो इससे आप निकाल लीजिए 1/3 इंटू 246, 3 8 24, 3 दूनी 6। तो जो स्पीड आई ट्रक की वो कितना आई, 82 किलोमीटर, 82 किलोमीटर प्रति आवर। यही आपका आंसर आ गया। ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन था, मुझे उम्मीद है आपको जरूर समझ में आया होगा। तो आंसर आया कितना, 82। B is going to be right answer. ठीक है, आइए मेरे बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यह क्वेश्चन अच्छा है, देखिए, in some quantity of ghee 60% is pure ghee and 40% is vanaspati ghee. If 10 kg of pure ghee is added, then the strength of vanaspati ghee becomes 20%.
The original quantity was. ठीक है, घी की कुछ मात्रा में 60% शुद्ध घी है और 40% वनस्पति घी। यदि 10 किलो शुद्ध घी मिलाया जाए तो वनस्पति घी की ताकत 20% हो जाती है। ठीक है, तो घी की मूल मात्रा क्या थी? देखिए कैसे हल करेंगे इसे। यहाँ आप मान लीजिए कि घी जो है वह यक्स केजी है। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले आप यहाँ देखिए कि 40% वनस्पति घी है। ठीक है, तो यक्स केजी घी में 40% वनस्पति घी, तो आप यहाँ वनस्पति घी निकालिए। ठीक है, वनस्पति घी कितना हो जाएगा, यक्स यक्स इंटू 40%, इसको आप सिंप्लीफाई कर लीजिए, 2 दूनी 4, 2 पचे 10, तो आपका आ गया 2x बटे 5, ये वनस्पति घी हो गया। अब कंडीशन है कि 10 केजी घी शुद्ध घी मिलाया जाता है। ठीक है, तो उसकी वनस्पति की ताकत 20% हो जाती है। तो आपका जो इक्वेशन बनेगा वो यह बनेगा कि जो वनस्पति की क्या है, 2x बटा 5। अब इसमें जो शुद्ध घी उसमें 10 केजी घी और मिलाया गया, तो इनका जो रेशियो आएगा, इनका क्या हो जाएगा, 20 बटा 100, 20 बटे 100। आप जो है इससे हल कर लीजिए, कितना हो जाएगा, 2 एकम 2, 2 पचे 10। ठीक है, तो ये आ गया 2x बटा 5x plus 10, ये बराबर आ गया 1/5 के। आप इसे हल करें, कितना हो जाएगा, 10x equal to हो गया 5x plus 50। Okay, इधर आ गया, तो ये आ गया 5x is equal to 50, तो x का मान क्या आ गया, x बराबर हो गया 10 kg। यही आपका आंसर आ गया। जो आपका आंसर आया वो है 10 kg। 10 kg जो है आपका राइट आंसर आया। ठीक है मेरे बच्चों, तो A is going to be right answer. यहाँ आप जो है इसे मानकर हल कीजिए। आप सबसे पहले मान लीजिए कि जो घी है वो x kg है, उसमें 40% जो है वनस्पति घी, 40% वनस्पति घी यस का कितना हो गया 2x by 5। अब पूछ रहा है कि उसमें 10 kg शुद्ध घी मिलाया गया, तो यस kg पहले था, उसमें 10 kg add किया, तो इस वनस्पति घी और शुद्ध घी का जो रेशियो आया कितना हो गया, उसकी बोल रहा है कि उसकी जो स्ट्रेंथ है 20% हो गई। 20% मतलब उसका जो रेशियो आया वह 20/100 के अनुपात में हो गया। ठीक है, कहने का मतलब ये हुआ, आप समझिए यहाँ कि जब हम 10 kg घी और मिला दिए तो जो उसकी ताकत थी, घी की ताकत 100 हो गई और जो वनस्पति घी है उसकी ताकत 20 ही रह गई, तो उसका जो रेशियो आया 20/100 यानी कि 1/5 का रेशियो हो गया। ठीक है, मिलाने से। तो आप इसे हल कर लीजिए। हल करने के बाद आपका घी आ गया 10 kg। ठीक है, मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे। यदि आपको नहीं समझ में आता है तो आप फिर से वीडियो देखिए, आपको जरूर समझ में आएगा। बार बार देखेंगे समझ में आ जाएगा। आइए मेरे बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। In 10 innings, a cricketer scored at an average of 56. After 11th innings, his average increases by 4. How many runs he scored in 11th innings? 10 पारियों में एक क्रिकेटर ने 56 रन की औसत से रन बनाए। 11वीं पारी के बाद उसका औसत 4 बढ़ जाता है, 4 से बढ़ जाता है। उन्होंने 11वीं पारी में कितने रन बनाए थे? ठीक है, यह क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, लगभग परीक्षा में पूछा जाता है। आप इसे जरूर पढ़िए और जरूर तैयार कीजिए। देखिए, आपको मैं यहाँ दो तरीके से बताऊंगा, देखना। पहले तो डिटेल में बताता हूँ। 10 पारी है, 10 पारी में 10 इनिंग्स है, 10 इनिंग्स, 10 इनिंग्स में 56 की रेट से, 56 की रेट औसत से टोटल कितना हो गया, 56, 56 गुणे 10 कितना गया, 560, 560 रन हो गया। ठीक है, अब पूछ रहा है कि 11वीं पारी में जो है वो कितना रन बनाएगी, औसत 4 बढ़ जाता है। 11वीं पारी में 11th inning में वह कितना रन बनाता है कि औसत बढ़ जाता है। तो औसत यहाँ कितना हो गया, 56 प्लस 4, 56 प्लस 4, तो आपका आ गया यहाँ टोटल कितना रन, 11 गुणे 60, मतलब कि 11 छक्का 66। ठीक है, तो आपका 11वीं पारी में कितना रन आया, 11th innings में रन कितना बनाया उसने, 600 माइनस 560, मतलब आपका आ गया 560 और 4, 11 छक्का 66, 660 था। ठीक है, 660। तो आपका आ गया कितना, 100। 100 रन जो है वह 11th inning में बनाया था। ठीक है, यही आपका आंसर हो गया। देखिए आप इसे दूसरे तरीके से कैसे करेंगे, जो ट्रिक है। यहाँ n क्या है, n मैं मान लेता हूँ n है 10, इसको n 10 है, मतलब टोटल 10 पारी। ए मैं मान लेता हूँ 56, ये फर्स्ट एवरेज है। ठीक है, बी मान लेता हूँ मैं सेकेंड एवरेज, सेकेंड कितना है, 2 बढ़ 4 बढ़ गया, यानी कि 60। ठीक है, तो आपका जो फार्मूला यहाँ बनेगा वो बनेगा n into B minus A plus B। आप इसे याद रखिए, फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको जब इस तरह क्वेश्चन आया आप डायरेक्ट जो है इस फार्मूले से हल कर सकते हैं। ठीक है, तो n कितना हो गया, n यहाँ 10, b minus 60 minus 56, ठीक है, प्लस 60, तो आपका आ गया 10 इंटू 4 प्लस 60, तो 44 60 कितना आ गया 100। ठीक है, यही आपका आंसर आ गया। आप जो है फार्मूले से जल्दी से हल कर लेंगे, ये ट्रिक है, आप इस ट्रिक को निश्चित याद रखिए, अच्छी ट्रिक है। इस तरह क्वेश्चन पूछा जाता है, आप जो है यह ट्रिक याद रखिए, आप इसे जल्दी से हल कर लेंगे। ठीक है, तो जो आपका आंसर कितना आया, आंसर आया 100।
11वीं पारी में उसने 100 रन बनाए थे। आइए मेरे बच्चों हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। A person's salary is decreased by 20%. By what percent his reduced salary should be increased so that it equals his old salary? यानी कि एक व्यक्ति की सैलरी में 20% की कमी हो जाती है, उसके घटे हुए वेतन में कितना प्रतिशत बढ़ाना है ताकि उसका वेतन उतना ही हो जाए। ठीक है, आइए मेरे बच्चों हल करते हैं। ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, लगभग ये परसेंटेज क्वेश्चन है, जरूर पूछे जाते हैं। देखिए ये 20% है, ये 20% है। एक तो आपने फार्मूला पढ़ा है कि यक्स जब डिक्रीज के केस में मैं आपको बताया था यक्स बटे 100 माइनस यक्स, ठीक है, ये आपका आ गया 20, 20 बटा 100 माइनस 20। अब इसे हल करेंगे कितना आ जाएगा, 20 बटा 80, यहाँ गुणे 100 है, ठीक है, तो कट गया, 2 चौक 8 आया, इसे कट गया तो आपका 25 है, तो आपका आंसर आ गया 25। 25% जो है उसका वेतन बढ़ाना होगा। ठीक है, अब देखिए इसको हम डायरेक्ट इस फार्मूले से हल कर लिए। अब हम इसको आपको तरीका बता रहे हैं जो मतलब आपको भूलेगा नहीं। देखिए मानता हूं ये पहला उसका वेतन 100 है, जब इसमें 20% की कमी हुई, 20% की कमी हुई तो उसका वेतन होगा कितना, 80। पूछ रहा है उसके घटे हुए वेतन में कितना प्रतिशत बढ़ा ताकि उसका वेतन उतना ही हो जाए। अब इस वेतन में ये तो घटा हुआ वेतन है और ये मूल वेतन है, ये क्या है, मूल वेतन। अब पूछ रहा है इस घटे हुए वेतन में, इस घटे हुए वेतन में कितना बढ़ाएं, इसमें कितना इंक्रीज किया जाए, कितना इंक्रीज किया जाए कि ताकि वह मूल वेतन पर आ जाए। ठीक है, तो देखिए कितना इंक्रीज करना है, 80 से कितना इंक्रीज करना है, 20, प्लस 20, तो 80 कितना इंक्रीज करना है 20। तो यहाँ आप करेंगे जो 20 बढ़ाया गया है किस पर, 80 पर, तो 100 पर कितना, 20 जो बढ़ाया गया किस पर, 80 पर, 100 पर कितना, तो आप इसे हल कर लीजिए। ठीक है, ये जो है आप कॉन्सेप्ट जरूर सीखिए, इससे आप भूलेंगे नहीं। फार्मूला कभी काल मिस हो जाता है, लेकिन कॉन्सेप्ट रहेगा तो आप नहीं भूलेंगे। तो जो आपका आंसर आया कितना आया, 25% जब बढ़ा देंगे तो वह अपने मूल वेतन पर हो जाएगा। ठीक है, जो आपका आंसर आया A is going to be right answer. मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। मैं यहाँ आपको फिर से बता दूं, देखिए ये मूल वेतन है 100, जब 20% कम कर दिया तो आ गया 80। 80 से हमें ये जो घटा हुआ वेतन 80 से हमें वही मूल वेतन 100 पाना है। तो 80 से हमें मूल वेतन 100 जाने के लिए हमें कितने की आवश्यकता है, 20 की, 20 ज्यादा की। तो 20 ज्यादा है किस पर, 80 पर, 100 पर कितना, वही निकाला, 20 ज्यादा 80 पर 100 पर कितना, इसे हल कर लीजिए 25%। ठीक है, आइए मेरे बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। A man has rupees 480 in the denomination of 1 rupees notes, 5 rupees notes and 10 rupees notes. The number of notes of each denomination is equal. What is the total number of notes that he has? एक आदमी के पास 1 रुपए के नोट, 5 रुपए के नोट और 10 रुपए के नोटों के मूल्य वर्ग में 480 रुपया है। सभी नोटों की संख्या बराबर है। उसके पास कुल कितने नोट हैं? ठीक है, आइए मेरे बच्चों हल करते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लगभग परीक्षा में पूछा जाता है। सभी क्वेश्चन अच्छे हैं। देखिए आपको दिया गया है, क्या दिया गया है मैं आपको यहाँ समझा रहा हूं, आप इसी तरह से हल कीजिए। ये है 1 रुपए का नोट, ठीक है, और यह है 5 रुपए का नोट, और यह है 10 रुपए का नोट। ठीक है, अब यहां सबसे पहले आप निकालिए नंबर ऑफ नोट्स। ठीक है, यहां नंबर ऑफ नोट्स निकालो, नंबर ऑफ नोट्स, और ये क्या हो गया, ये 3 कॉलम बना लेता हूं।
ठीक है, इस तरह से तीन कॉलम बना लिया। ये नंबर ऑफ नोट्स, ये है value of notes, value of notes, ठीक है। अब देखिए नंबर ऑफ नोट्स, पहले 1 रुपये, 5 रुपये और 10 रुपये के नोट हैं। यहाँ मैं मान लेता हूँ कि जो इनका अनुपात है वो है 1:1 बराबर संख्या में है, ठीक है। तो हम यहाँ मान लिया क्या, यक्स, यक्स और यक्स, ठीक है। ये नंबर ऑफ नोट्स हैं, इसी रेशियो में है, यक्स अनुपात यक्स अनुपात यक्स के रेशियो। तो टोटल कितने हो गए, टोटल हो गए 3x note, 3x note हो गए टोटल। अब देखिए इनका वैल्यू निकालना है। 1 रुपए की अगर एक नोट है, 1 रुपए की एक नोट, तो उसका वैल्यू 1 हुआ, यानी कि वह यक्स ही हुई, 1x। अब देखिए यहाँ 1 रुपए की 5 नोट है, 1 रुपए की 5 नोट है, तो उसका वैल्यू कितना हो गया, 5x। 1 रुपए की 5 नोट है, 1 1 1 1 1 1 रुपए की 5 नोट, तो उसका वैल्यू कितना हो गया, 5, 5x हो गया। अब देखिए ये 10 रुपए है, ये 10 रुपए है, 1 रुपए की 10 नोट है, 1 रुपए वाली 10 नोट है, तो उसका वैल्यू कितना हो गया, 10x हो गया, ठीक है। इस तरह से इनका जो रेशियो आया यह आया, ठीक है, ये रेशियो आ गया इसका 1:5x, 1x is to 5x is to 10x। अब टोटल कितना हो गया, total value of notes, total value of notes हो गया x plus 5x plus 16 plus 10x plus 10x, आपका आ गया 10 5 15 1 16x। यह जो है टोटल वैल्यू आ गई, ठीक है। अब देखिए आपको क्वेश्चन में दिया गया था कि यही उसके पास टोटल कितना रुपया थे, 480 रुपया थे, तो यही जो वैल्यू है 16x, यही बराबर है 480 की, 16x बराबर 480 रुपया के।
तो यक्स बराबर कितना हो गया, 30 रुपया के। ठीक है, तो आपको पूछ रहा है कि उसके पास कुल कितने नोट हैं, तो कुल कितने नोट हैं उसके पास, नंबर ऑफ नोट्स आप निकाले हो, 3x note हैं। कितने नोट्स हैं, 3x note हैं। तो 3x बराबर हो गया 3 गुणे 30, 3 गुणे 30 यानी कि 90, 90 नोट्स हैं उसके पास। टोटल कितने नोट्स हैं, 90। यही आपका राइट आंसर हो गया। ठीक है मेरे बच्चों, तो जो आंसर हुआ वो हुआ 90, 90 उसके पास टोटल नोट है। यही आपका राइट आंसर हो गया। आपको हम इसे फिर से समझाते हैं क्योंकि बहुत लोगों को नहीं समझ में आया होगा और यह बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसलिए हम इसे आपको दोबारा समझा रहे हैं। यहाँ आप इस तरह से आप बना लीजिए डायग्राम। ये 1 रुपये का नोट है, 5 का, ये 10 का। तो नंबर ऑफ नोट्स पहले आप निकालिए। सभी नोट बराबर संख्या में है, आपको यह पता है 1:1:1 के। तो नंबर ऑफ नोट्स अब मैं यहाँ मान लिया कि ये टोटल नंबर है, 1 रुपये का है तो 1x, 5 रुपये का है तो भी वो क्या हुआ 1x, ए 10 रुपये का है नंबर ऑफ नोट्स तो 1x हो गया। ठीक है, टोटल 3x note है। अब वैल्यू निकालना इसका, 1 रुपये का एक नोट है तो उसका वैल्यू 1 ही हुआ, 1 रुपये का 5 नोट है तो वह उसका वैल्यू कितना हुआ 5, 1 रुपये का 5 नोट उसका वैल्यू हो गया, 5 नोट है उसके पास। उसकी उसी तरह से 1 रुपये का 10 ठो है नोट तो 10 उसका वैल्यू हो गया, यानी 10 नोट हुआ। तो टोटल कितना वैल्यू हो गया नोट का, टोटल वैल्यू हो गया 10 5 15 1 16, 16x जो है उसका टोटल वैल्यू आपका आया। और नंबर ऑफ नोट्स कितना है, 3x note है। ठीक है, तो आप इसे आपको दिया गया कि उसके पास 480 रुपया था, 16x बराबर 480, x बराबर 30 रुपया, तो टोटल नोट्स कितना 3x, तो आ गया आपका 90। ये आपका आंसर आ गया। ठीक है मेरे बच्चों, आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। When a plot is sold for rupees 18,700, the owner lost 15%. At what price must that plot be sold in order to profit 15%? एक भूखंड को यदि 18,700 रुपये में बेचा जाता है तो मालिक को 15% का नुकसान होता है। ठीक है, 15% मुनाफा कमाने के लिए प्लाट का बिक्री मूल्य क्या होगा? ठीक है, आइए मेरे बच्चों हल करते हैं। देखिए, आपको यहाँ दिया गया है एसपी मालूम है, एसपी कितना मालूम है 18,700, ठीक है। दूसरी तरफ क्या मालूम है लॉस, लॉस क्या मालूम है आपको 15% का उसे लॉस हो रहा है। तो सीपी आप निकाल लीजिए, सीपी क्या हो जाएगा इसमें, क्रय मूल्य बराबर होता है विक्रय मूल्य गुणे 100 बटा 100 धन प्रतिशत 100 प्लस माइनस 100 प्लस माइनस लाभ हानि, ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस यही होता है। तो आप यहाँ लॉस हो रहा है तो आप लॉस के केस में क्या यूज करेंगे, माइनस। तो आपका हो गया 18,700 गुणे 100 बटा 100 ऋण माइनस 15। प्रॉफिट के केस में प्लस होता है और लॉस के केस में माइनस हो जाता है। तो कितना होगा यहाँ 18,700 गुणे 100, यहाँ आ गया आपका 85, ठीक है। तो आप इसे हल कर लीजिए, कितना आ जाएगा 5 2 5 10 17, 17 5 85 हो गया, 17 एकम 17, 17 एकम 17, ये 0, 1100 आ गया, ये 5 दूनी 10 हो गया, 20 आ गया, 11 दूना 22 हो गया, और ये 0, 22,000, ठीक है, 22,000 रुपये आपका सीपी आ गया। 22,000 जब सीपी आ गया, ये सीपी है, ठीक है। तो आपको पूछ रहा है कि 15% मुनाफा कमाने के लिए, अब देखिए यहाँ 15% मुनाफा कमाने के लिए, 15% प्रॉफिट कमाने के लिए क्या करना होगा, आप कितने में बेचेगा, तो सेलिंग प्राइस आपको मालूम करना है, कितना हो जाएगा आप सेलिंग प्राइस 22,000। सेलिंग प्राइस होता है यानी विक्रय मूल्य बराबर होता है क्रय मूल्य गुणे 100 धन प्रतिशत लाभ, 100 धन प्रतिशत लाभ 15 बटा 100।
एसपी केस में 100 नीचे रहता है, तो इसे काट दीजिए, तो आपका आ गया 22 गुणे 115। आप इसे हल कर लीजिए, कितना आ जाएगा, 22 पंचे कितना हो जाता है, 22 पंचे होता है 110, ठीक है, 110 की शून्य हाथ लग गया, 22 एक 22 और 11 कितना हो गया 33, 33 की 3 हाथ लगा 3, 22 एकम 22 3 25, 25,300, 25,300 रुपया ये हो गया आपका विक्रय मूल्य। ठीक है, यही आपका आंसर आ गया। ठीक है मेरे बच्चों, आप इसे जो है अच्छा क्वेश्चन था, आपको जैसे सुविधा लगे आप उसी तरीके से हल कीजिए। मैं आपको जो बता रहा हूँ आप इसे जरूर पढ़िए। आप ये पढ़ेंगे तो आपको इस तरह के जितने भी क्वेश्चन हैं आप हल कर लेंगे और निश्चित रूप से परीक्षा में पूछा जाएगा। आइए मेरे बच्चों, हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following is prime number? निम्नलिखित में से कौन एक अभाज्य संख्या है? ठीक है मेरे बच्चों, देखिए प्राइम नंबर किसे कहते हैं आपको मालूम होना चाहिए। प्राइम नंबर कहते हैं, prime number is that number which is divisible by itself and one। ठीक है, a number that can be divided exactly only one and itself। ठीक है, तो अभाज्य संख्या वह संख्या होती है जो स्वयं से विभाजित होती है और एक से विभाजित होती है। सिर्फ इसके दो ही गुणनखंड होते हैं। ठीक है, एक वो एक होता है और एक खुद की संख्या होती है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, ये 7 है, 7 एक प्राइम नंबर है, इसका गुणनखंड करेंगे 1 × 7, यानी कि वो यह 1 से डिविजिबल होगी और 7 से डिवाइड होगी। ठीक है, तो इसमें दो है, दो ऐसा नंबर है, 2 is only the smallest number and only even number। ठीक है, दो ऐसी संख्या है, अभाज्य संख्या है जो सम संख्या भी है और सबसे छोटी प्राइम संख्या भी है। ठीक है, सम संख्या भी है, इवन नंबर भी है और सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर भी है। ठीक है, सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर भी है। ठीक है, आप इसे याद रखिए। तो जो आपका आंसर हुआ वो हुआ सी 2। ठीक है, ठीक है मेरे बच्चों, आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
What is the largest 4 digit number exactly divisible by 88? 88 द्वारा पूर्ण रूप से विभाजित सबसे बड़ी 4 अंकों की संख्या क्या है? ठीक है, देखिए मेरे बच्चों कैसे हल करेंगे। सभी क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, आप जरूर पढ़िएगा। यदि आप पढ़ेंगे तो इसी तरह के इसी वैरायटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए मेरे बच्चों कैसे हल करेंगे। देख, आपको पता है 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है? लार्जेस्ट नंबर ऑफ 4 डिजिट होता है 99,000 नहीं 9,999, 9,999। ये 4 अंक का सबसे बड़ा नंबर है। अब आपको पूछ रहा है कि 88 से भाग देने पर वह कौन सी संख्या है ऑप्शन में जो विभाजित हो जाएगी। देखिए यह तो विभाजित नहीं होगी। अगर आप ऑप्शन से जाते हो तो न तो यह विभाजित होगी न तो यह विभाजित होगी। अब बचा ये दोनों, इस दोनों को आप चेक कर लीजिए। ऑप्शन से आप आसानी से चेक कर सकते हो। जितना आप भाग देंगे तो टाइम लगेगा, लेकिन मैं आपको यह बता रहा हूं, उसके बाद मैं इसे हल करूंगा। इसमें भी देखिए 88 कम 88 हो गया तो यहाँ 11 आया, 88 118 हो गया, फिर एक बार गया, एक बार गया तो 18 ए और 18 12 कितना हो गया 30, 308 जो है, फिर यह नहीं कटेगा, 4 8 32, 4 8 32, 3 8 24, ये भी नहीं कटेगा। अब बचा लास्ट में, ठीक है, 99 122, तो इसमें आप भाग दीजिए, 88 कम 88 11 हुआ, 114, फिर 14 12 126, ठीक है, 126, 14 12 कितना हो गया, 14 12 26, 264, 264 हो गया, और 3 8 24, 3 8 24, 2 26, यही जो है कट गया, यानी कि यही जो है सबसे इसमें सबसे बड़ा नंबर है। यही आपका आंसर भी आ गया। आप इस तरह से ऑप्शन से आप जाओगे और चेक करोगे तो आप जल्दी हल कर लोगे। तो आइए मेरे बच्चों हम इसे हल करते हैं, बताते हैं।
ये 9999 है, 88 से भाग दीजिए, 88 कम 88 आ गया, ठीक है, बचा कितना 11, ये 9 आया, फिर एक बार गया, फिर कितना 9 में से 8 गए 1, 11 में से 8 गए यहाँ 3 आया, यहाँ फिर 9, अब कितना बार गया 4, 4 8 32 की 2 नहीं जाएगा, 3 बार जाएगा, कितना 3 बार गया, 3 8 24 की 4, 3 8 24, 24 2 26, 264 आ गया। 9 में 4 गए यहाँ 5, 11 में 6 गए यहाँ 5, ठीक है। तो जो रिमाइंडर आया वो कितना आया 55। देखिए मैं आपको पहले एक बताया था नेक्स्ट पिछली वीडियो में, उसी तरह से इसे भी करना है, समझना है। ये देखिए 50 जो है, यहाँ 50 ज्यादा आ रहा है, 50 ज्यादा आ रहा है। यदि हम इसमें 50 ऐड कर देंगे, इसमें हम 50 नहीं 55 आ रहा है, 55 रिमाइंडर आ रहा है। 55 कितना कम है, 88 है, 88 से 55 कितना कम है, तो अब 88 में से 55 आप माइनस कर दें, कितना कम हो जाए, 8 में से 5 गए 3, 8 में से 5 गए 3, यानी 33, 33 कम है। तो इसका मतलब कि अगर हम इसमें 33 जोड़ देते हैं, किसमें 9999 में 33 जोड़ देते हैं, तो यह 10,000 से ऊपर हो जाएगा। तो 10,000 से ऊपर हो गया तो वह 5 अंक में चला गया, जो है 5 अंक की सबसे छोटी संख्या में आ जाएगी, ये गलत हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, दो कंडीशन, या तो आप जोड़ दीजिए या तो आप घटा दीजिए। तो अब क्या करेंगे आप, यह जो 55 है आप इसमें से 9999 घटा देंगे, ठीक है, तो आपका जो है सबसे बड़ा नंबर मिल जाएगा 4 अंक का। तो 9999 माइनस 55 कितना आ गया, 9 में से 5 गए 4, 9 में से 5 गए 4, ये 9, ये 9, यही आपका आंसर आ गया। ठीक है, देखिए मैं आपको यहाँ एक उदाहरण देके समझाता हूँ, छोटा सा एग्जाम्पल। देखिए ये मानता हूँ 15 लिया आपने और इसमें 4 से भाग दिया तो कितना बार गया, 4 3 12 गया, यहाँ 3 रिमाइंडर आया, कितना रिमाइंडर आया 3। या तो आप क्या करेंगे, या तो आप ये करेंगे कि ये 3 है, 3 अभी कितना कम है, इसमें कितना जोड़ें, 1 जोड़ेंगे तो 4 से विभाजित हो जाएगा। 3 में यदि हम 1 जोड़ते हैं तब यह जो है नंबर 4 से विभाजित हो जाएगा। दूसरा कंडीशन क्या है कि हम यह 3 जो है 15 में से माइनस कर दें, अगर हम 1 जोड़ते हैं अगर हम एक जोड़ते हैं तो नंबर हमें क्या मिलेगा, 15 प्लस 1 16 मिल जाएगा। ठीक है, अगर हम घटाते हैं 3 रिमाइंडर तो हमारा नंबर क्या मिल जाएगा, 12 मिल जाएगा। दोनों नंबर जो है 4 के गुणज हैं। ठीक है, मल्टीपल में है ये, टेबल में आएंगे 4 चौक 16, 4 3 12, दोनों ही इसके गुणज हैं। ठीक है, तो आप देख पा रहे हैं कि या तो आप घटाएंगे रिमाइंडर, या फिर आप जो है उसमें कितना ऐड करें कि वह 4 से विभाजित हो जाए। तो 3 में हम 1 ऐड करेंगे, ठीक है, तो 4 से विभाजित हो जाएगा, नहीं 4 माइनस 3 तभी तो 1 आएगा। तब वह 1 हम 15 में जोड़ेंगे तो 16 हो जाएगा। ठीक, और दूसरा क्या है, हम 3 माइनस कर दिए 15 में तो 12 आए, यह भी जो है हमारा 4 से विभाजित हो जा रहा है। तो वही मैंने यहाँ किया, ठीक है, वही यहाँ किया कि जो आपका रिमाइंडर 55 आया वह मैंने इसमें 9999 में माइनस किया, आया कितना 9944। ठीक है, जो मैं यहाँ आपको समझाया हूँ आप इसे समझ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो मेरे प्यारे बच्चों आप इसी तरह से हल कीजिए। ये तो मैं इसे हल किया, आप इस क्वेश्चन को जो है ऑप्शन से भी हल कर सकते हैं, जो आपको कम टाइम में आप इसे हल कर लेंगे, तो कोशिश कीजिए इसे। ठीक है, thank you so for watching. हम अगली वीडियो में फिर आपको कुछ और क्वेश्चन बचे हैं उसको कराएंगे, फिर उसके बाद हम और भी प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है उसको भी आप लोगों के सामने लेकर आएंगे, कराएंगे, और हम इसका इंग्लिश का भी जो है वीडियो बनाकर आप लोगों को बताएंगे। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, thank you so for watching.